अपनी तुलना दूसरों से न करी एक बार की बात है किसी जंगल में एक कौवा रहता था वो बहुत ही खुश था क्योंकि उसकी ज्यादा इच्छाएं नहीं थी वो अपनी जिंदगी से संतुष्ट था लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिया और उसे देख कि ये तो बहुत खुश रहता होगा कोवा हंस के पास गया और पूछा भाई तुम इतने सुन्दर हो इसलिए तुम बहुत खुश होगे इस पर हंस ने जवाब दिया हा मैं पहले बहुत खुश रहता था जब तक मैंने तोते को नहीं देखा था उसे देखने के बाद से ल और वो सूर खरे रंग का था, सच में वो बेहद खूबसूरत था। अब कौवे ने सोचा कि हंस तो तोते को सबसे सुन्दर बता रहा है, तो फिर उसे देखना होगा। कौवा तोते के पास गया और पूछा, भाई तुम दो दो रंग पाकर बड़े खुश होगे। इस पर तोते ने कहा, हाँ मैं तब तक खुश था जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था। मेरे पास तो दो ही रंग हैं लेकिन मोर के शरीर पर तो कई तरह के रंग हैं। अब कौवे ने सोचा सबसे ज़्यादा खुश कौन है, ये तो मैं पता करके ही रहूंगा। इसलिए अब मोर से मिलना ही पड़ेगा। कौवे ने मोर को जंगल में धूनधा लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला और मोर को धूनते धूनते वह चिडिया घर में पहुंच गया, तो देखा मोर को देखने बहुत से लोग आये हुए हैं और उसके आसपास अच्छी खासी भीड है। सब लोगों के जाने के बाद कौवे ने मोर से पूछा, भाई तुम दुनिया के सबसे सुन्दर जीव हो और रंग बिरंगे हो, तुम्हारे साथ लो लोग इस चरियाघर में कैद करके रखते हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई चरियाघर में कैद करके नहीं रखता और तुम जहां चाहो अपनी मर्जी से घूम फिर सकते हो। इसलिए दुनिया के सबसे संतुष्ट और खुश जीव तो तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तु आजाद रहते हो। कौवा हैरान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की एहमियत कोई दूसरा बता गया। दोस्तों, ऐसा ही हम लोग भी करते हैं। हम अपनी खुशियों और गुनों की तुलना दूसरों से करते हैं, ऐसे लोगों से जिनका रहन सहन का माहौल हमसे बिलकुल अल हमें बड़ी लगती है, जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इगनो कर देते हैं।